नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pan India superstar Allu Arjun के फिल्मी सफर के बारे में। चर्चा करेंगे इनकी फिल्मों के बारे में और आपको बताएंगे कि Allu Arjun इतने बड़े पैन इंडिया सुपरस्टार कैसे बने। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों Allu Arjun का जन्म आठ अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को मद्रास में हुआ था। इनके पिता का नाम अल्लू अरविंद, जो तेलुगु इंडस्ट्री के एक नामी प्रोड्यूसर थे, इसलिए Allu Arjun को फिल्मों में आने के लिए ज्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ा। दोस्तों फिल्मों में बतौर लीड एक्टर डेब्यू करने से पहले ये दो फिल्मों में चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर भी नजर आए थे। वे फिल्में थी चिरंजीवी सर की वीरता और कमल हसन साहब की स्वामी मुथ्यम। दोस्तों Allu Arjun ने गंगोत्री फिल्म से तेलुगु सिनेमा में डेब्यू किया था, जिसे दो हज़ार तीन में रिलीज किया गया था। ये फिल्म दो वजहों से खास थी। एक तो Allu Arjun जो इस फिल्म से डेब्यू कर रहे थे, दूसरा इसके डायरेक्टर के राघवेंद्र राव, जिनकी ये सौवीं फिल्म थी। फिल्म को तीन करोड़ के बजट पर बनाया गया था, जिसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में आठ करोड़ की जबरदस्त कमाई की थी और ये एक हिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों अपनी पहली फिल्म की सफलता के बाद Allu Arjun को ढेर सारी फिल्मों के ऑफर्स आने लगे और उन्होंने अपनी दूसरी फिल्म सेलेक्ट करी आर्या, जिसे साल दो हज़ार चार में रिलीज किया गया था। आर्या फिल्म को चार करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में छत्तीस करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी और ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। और इसी के साथ सभी को ये पता चल गया था कि ये जो नया लड़का इंडस्ट्री में आया है इसमें वाकई में दम है और ये एक दिन बहुत बड़ा सुपरस्टार बनेगा। दोस्तों आर्या फिल्म ब्लॉकबस्टर होने के बाद Allu Arjun बनी फिल्म में नजर आए थे, जिसे दो हज़ार पाँच में रिलीज किया गया था। इसमें Allu Arjun के अलावा गौरी मुंजार, प्रकाश राज और मुकेश ऋषि लीड रोल में नजर आए थे। बनी फिल्म उस वक्त की काफी महंगी फिल्म थी, जिसे दस करोड़ के बजट पर बनाया गया था, जिसने टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में पैंतीस करोड़ की कमाई करी थी, जिसमें इसका नेट कलेक्शन बाईस करोड़ रुपए था। और इस तरह ये फिल्म भी एक हिट फिल्म साबित हुई थी। और इसी तरह Allu Arjun ने तीन साल में सिर्फ तीन ही फिल्मों में काम किया और तीनों फिल्में बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। इसके बाद Allu Arjun की अगली फिल्म थी हैप्पी, जो एक रोमांटिक कॉमेडी फिल्म थी, जिसे साल दो हज़ार छह में रिलीज किया गया था, जिसमें Allu Arjun के अलावा जेनेलिया डिसूजा और मनोज वाजपेयी लीड रोल में नजर आए थे। इसे तेरह करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस पर पच्चीस करोड़ का नेट कलेक्शन किया था और हैप्पी एक एवरेज हिट फिल्म साबित रही थी। दोस्तों इसके बाद Allu Arjun लेके आए देश मदरू, जिसे हिंदी में नाम दिया गया एक ज्वालामुखी। ये एक रोमांटिक एक्शन फिल्म थी, जिसे साल दो हज़ार सात में रिलीज किया गया था। दोस्तों इसे सोलह करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में तिरसठ करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी और इसी के साथ ये फिल्म भी एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित रही थी। इसके बाद Allu Arjun की फिल्म आई परागू, जो एक रोमांटिक एक्शन फिल्म थी, जिसे साल दो हज़ार आठ में रिलीज किया गया था। परागू फिल्म को पंद्रह करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में टोटल इक्यावन करोड़ की कमाई करी थी, जिसमें इसका नेट कलेक्शन तीस करोड़ रुपए था और इसी के साथ ये फिल्म भी एक हिट फिल्म साबित हुई थी। साथ ही साथ Allu Arjun को इस फिल्म के लिए फिल्म फेयर का बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी दिया गया था। दोस्तों बेस्ट एक्टर का अवार्ड जीतने के बाद Allu Arjun का मार्केट काफी हाई हो चुका था। दोस्तों इसके बाद Allu Arjun की अगली फिल्म थी आर्या टू, जिसे साल दो हज़ार नौ में रिलीज किया गया था। ये एक रोमांटिक एक्शन फिल्म थी, जिसमें Allu Arjun के साथ काजल अग्रवाल भी नजर आई थी। आर्या टू फिल्म को बाईस करोड़ रुपए के बजट पर बनाया गया था, जिसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में टोटल अड़सठ करोड़ की कमाई करी थी और ये फिल्म भी एक हिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों अब तक Allu Arjun को बहुत सारी फिल्मों के ऑफर्स आने लगे थे, लिहाजा साल दो हज़ार दस में Allu Arjun की दो फिल्में रिलीज हुई थी। साल दो हज़ार दस की इनकी पहली फिल्म थी बेदम, जिसे हिंदी में नाम दिया गया अंतिम फैसला।
इस फिल्म में Allu Arjun के अलावा अनुष्का शेट्टी, मनोज मंचू और मनोज बाजपेयी लीड रोल में नजर आए थे। इसे इक्कीस करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में टोटल बहत्तर करोड़ की कमाई करी थी और ये फिल्म भी एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों साल दो हज़ार दस में Allu Arjun की एक और फिल्म रिलीज हुई थी जिसका नाम था बरूड़ू। ये एक रोमांटिक एक्शन फिल्म थी जिसमें Allu Arjun के साथ आर्या भी नजर आए थे। दोस्तों ये Allu Arjun की पहली फिल्म थी जो बॉक्स ऑफिस पर कमाल नहीं दिखा पाई थी। फिल्म को पच्चीस करोड़ के हाई बजट पर बनाया गया था और इस फिल्म ने मात्र तीस करोड़ की कमाई करी थी और ये एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों बरूड़ू फिल्म की असफलता के बाद Allu Arjun एक बड़ी फिल्म से वापसी करने वाले थे जिसमें Allu Arjun ने काफी तगड़ी बॉडी बनाई और इसी के साथ मार्शल आर्ट भी सीखा। फिल्म का नाम था बद्रीनाथ, जिसे दो हज़ार ग्यारह में रिलीज किया गया था, जिसे हिंदी में नाम दिया गया संघर्ष और विजय। बद्रीनाथ फिल्म को बयालीस करोड़ के हाई बजट पर बनाया गया था और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में मात्र तिरपन करोड़ की कमाई करी थी और ये फिल्म भी एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई और इस तरह Allu Arjun को लगातार दो फिल्मों का झटका लगा। इसके बाद Allu Arjun की अगली फिल्म आई जुलाई, जिसे हिंदी में नाम दिया गया डेंजरस खिलाड़ी। ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे दो हज़ार बारह में रिलीज किया गया था, जिसमें Allu Arjun के अलावा सोनू सूद और इलियाना डिक्रूज भी नजर आई थी। इसे चौंतीस करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में एक सौ चार करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी और ये Allu Arjun की कैरियर की पहली फिल्म थी जिसने सौ करोड़ से ज्यादा का बिजनेस किया था और ये फिल्म एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। दो हज़ार तेरह में Allu Arjun की फिल्म आई इद्रा माइलू, जिसे हिंदी में नाम दिया गया डेंजरस खिलाड़ी टू। ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसमें Allu Arjun के अलावा अमाला पॉल भी नजर आई थी। दोस्तों इसे चालीस करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में बानवे करोड़ की कमाई करी थी और ये फिल्म एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों इसके बाद Allu Arjun की एक और बड़ी फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था रेस गुर्रम, जिसे हिंदी में नाम दिया गया लकी the racer. ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म थी जिसे दो हज़ार चौदह में रिलीज किया गया था। इस फिल्म को पचास करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में एक सौ तीस करोड़ की ताबड़तोड़ कमाई करी थी और ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। साथ ही साथ उस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बन गई थी। टीवी पर जिस वक्त इस फिल्म को रिलीज किया गया था उस समय इस फिल्म ने टी आर पी के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे और आपको बता दें कि इस फिल्म से ही Allu Arjun को पैन इंडिया लेवल पर पहचान मिलना शुरू हो गई थी। दोस्तों साल दो हज़ार चौदह में Allu Arjun एक और फिल्म में नजर आए थे और इस फिल्म का नाम था येवड़ू और इस फिल्म में इन्होंने एक कैमियो रोल प्ले किया था और ये फिल्म भी एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों इसके बाद Allu Arjun की अगली फिल्म आई सन ऑफ सत्यमूर्ति। ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसे दो हज़ार पंद्रह में रिलीज किया गया था। इसमें Allu Arjun के अलावा उपेंद्रा, समंथा, नित्या मेनन और अदा शर्मा लीड रोल में नजर आई थी। दोस्तों इस फिल्म को चालीस करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इस फिल्म ने पचानवे करोड़ की जबरदस्त कमाई करी थी और ये फिल्म भी एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। दोस्तों साल दो हज़ार पंद्रह में Allu Arjun एक और फिल्म में नजर आए थे। इस फिल्म का नाम था रुद्रमा देवी। इसमें Allu Arjun ने गोन्ना गना रेड्डी का किरदार प्ले किया था। इस फिल्म को अस्सी करोड़ के हाई बजट पर बनाया गया था, लेकिन ये बॉक्स ऑफिस पर खास कमाल नहीं दिखा पाई और इसने बॉक्स ऑफिस पर मात्र पचानवे करोड़ की कमाई की थी। लेकिन इस फिल्म के लिए Allu Arjun को फिल्म फेयर के बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के अवार्ड से नवाजा गया था। इसके बाद साल दो हज़ार सोलह में Allu Arjun की फिल्म आई sarrainodu, जो एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसमें Allu Arjun के साथ रकुल प्रीत सिंह भी नजर आई थी। इस फिल्म को पचास करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में एक सौ तीस करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी और ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी। इसके बाद Allu Arjun लेकर आए डीजे यानी कि दुव्वाड़ा जगन्नाथ। ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसे साल दो हज़ार सत्रह में रिलीज किया गया था, जिसमें Allu Arjun के साथ पूजा हेगड़े नजर आई थी। डीजे फिल्म को पचास करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में एक सौ पंद्रह करोड़ की जबरदस्त कमाई करी थी और ये एक हिट फिल्म साबित हुई थी। इसके बाद Allu Arjun की अगली फिल्म थी ना पेरू सूर्या, जिसे हिंदी में नाम दिया गया सूर्या the soldier. इस फिल्म को पैंसठ करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इस फिल्म ने मात्र सौ करोड़ की कमाई करी थी और ये फिल्म एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। इस फिल्म से Allu Arjun को काफी ज्यादा उम्मीदें थी और इस फिल्म से Allu Arjun को काफी बड़ा झटका लगा था और उन्होंने अपने पंद्रह साल के फिल्मी कैरियर में एक साल का ब्रेक लिया। इसके बाद Allu Arjun ने दो हज़ार बीस में एक बड़ी फिल्म से कमबैक किया जिसका नाम था अला वैकुंठा ब्राह्मलू। ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसमें Allu Arjun के अलावा पूजा हेगड़े और तब्बू लीड रोल में नजर आई थी। इसे सौ करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में दो सौ अस्सी करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी और ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी और इस फिल्म से Allu Arjun का एक दमदार कमबैक हुआ था। इसके बाद आया साल दो हज़ार इक्कीस और रिलीज हुई Allu Arjun के कैरियर की सबसे बड़ी फिल्म जिसका नाम था पुष्पा the rise part one. ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसमें Allu Arjun के अलावा रश्मिका मंदाना और फहद फासिल जैसे बेहतरीन कलाकार नजर आए थे। दोस्तों ये फिल्म Allu Arjun की पहली पैन इंडिया फिल्म थी जिसे एक सौ पचास करोड़ के बजट पर बनाया गया था और इसने बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में तीन सौ पैंसठ करोड़ की धुआंधार कमाई करी थी और ये एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी और इसने हिंदी बेल्ट में सौ करोड़ से ऊपर की कमाई करके सभी को चौंका दिया था और इस फिल्म से Allu Arjun एक पैन इंडिया सुपरस्टार बन चुके थे। तो दोस्तों ये था Allu Arjun का फिल्मी सफर। अगर दोस्तों बात करें Allu Arjun की आने वाली फिल्मों के बारे में तो इनकी पहली फिल्म है पुष्पा the rule part one और उसके बाद है आइकन और उसके बाद है डबल ए ट्वेंटी वन और उनकी बहुत सारी फिल्में आने वाली हैं जो अभी उनकी अनाउंसमेंट नहीं हुई है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी आने वाली फिल्मों के बारे में जानने, सिनेमा से जुड़ी खबरों के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।